के लिए हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसी भी शुक्र लेते बड़ी खबर का पांचवें चरण को लेकर एक्शन में है सियासी दलों के नेता। आज चुनावी मैदान में होंगे बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह बहराइच और बस्ती में जनसभा को संबोधित करेंगे। उसके बाद सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट में बहराइच पहुंचेंगे अमित शाह। दोपहर बारह बजे यहाँ पर केसरगंज बहराइच में जनसभा को संबोधित करेंगे। दोपहर एक बजकर दस मिनट पर बहराइच में गृह मंत्री की जनसभा है। तीन बजे हरिया में अमित शाह जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। यानी कि आज वन टू वन कार्यक्रम है जिसमें खुद गृह मंत्री अमित शाह शामिल होंगे और यहां पर जनता को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। तो पांचवें चरण को लेकर तमाम दिग्गज जो है फिलहाल चुनावी मैदान में है और ऐसे में किसी भी तरह की कोई कोर कसर ना रह जाए पार्टी की तरफ से, इसको लेकर लगातार जदोजहद भी की जा रही है। लगातार पार्टी जनता के बीच जा रही है, अपने पार्टी के पक्ष में माहौल बनाने की यह तमाम कोशिशें की जा रही है। इसी के साथ जनता से अपने पार्टी के हक में वोट करने की अपील भी की जा रही है। चलिए तो इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे साथ बहराइच से संजय जुड़ चुके हैं। संजय, जिस तरीके से पांचवें चरण को लेकर अब जितने भी दिग्गज है वो चुनावी मैदान में नजर आ रहे हैं और इसी कड़ी में आज गृह मंत्री अमित शाह का दौरा है, क्या कुछ तमाम जानकारी, किस तरह की तमाम तैयारियां की गई हैं?
देखिए, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि पांचवें चरण के चुन, का जो चुनाव प्रचार है मात्र दो दिन रह गए हैं शेष।
हम्म
इस, इसको लेकर के लगातार जितने भी राजनीतिक प्रचारक हैं वो बहुत ही जोर शोर से प्रचार करने के, के लिए विधानसभा क्षेत्रों में पहुंच रहे हैं। अमित शाह जो राजनीति के चाणक्य भी माने जाते हैं वो आज बहराइच में दो जनसभा करेंगे। बहराइच का एक कैसरगंज विधानसभा क्षेत्र है जहां पे वो बारह बजे पहुंचेंगे और वहां पे जो बीजेपी का प्रत्याशी है उसके पक्ष में अपील करेंगे, लोगों से बताएंगे कि बीजेपी की खूबियां क्या हैं।
हम्म
वहीं उनकी दूसरी जनसभा बहराइच सदर की सीट के लिए होगी जो किसान डिग्री कॉलेज के अंदर जनसभा स्थल पे होगी। तो दो उनकी जनसभा यहाँ पे होनी है। तीसरी जनसभा उनकी बस्ती जिले के हरैया में होनी है जहां पे वो तीन बजे पहुंचेंगे। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो जिस तरीके से जो अंदर खाने से निकल करके आ रही है कि बहराइच सदर की सीट जो है वो भाजपा की कमजोर दिखाई पड़ रही है, ऐसे में स्वयं चाणक्य जो है बीजेपी के चाणक्य जो कहे जाने वाले अमित शाह पूरे इसको संभाल लिए हैं और वो आज पहुंच रहे हैं और पहुंचने के बाद जनता को संबोधन करेंगे।
हम्म
जिस तरीके से पिछली बार दो हज़ार सत्रह में जिस जिस तरीके से मोदी लहर थी, ऐसे में छह सीटें बीजेपी के खेमे में गई थी, लेकिन इस बार बीजेपी का दावा है कि सात की सातों सीटें जो है हम अपने कब्जे में करेंगे।
हम्म
इसको देखना यह होगा कि अभी चूंकि यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी दौरा हो चुका है, योगी आदित्यनाथ का भी दौरा हो चुका है, आज फिर योगी आदित्यनाथ का दूसरा दौरा है और अमित शाह का भी दौरा है।
हम्म
ऐसे में ये जो दिग्गज यहाँ पहुंच रहे हैं, किस तरीके से लोग इनको समझ पाते हैं, किस तरीके से जो इनके वोट है वो तब्दील हो पाते हैं, ये सबसे बड़ी बात होगी। जी
संजय, जिस तरीके से बहराइच में अगर बीजेपी की पकड़ की बात की जाए तो वो कमजोर है और ऐसे में खुद चाणक्य आज चुनावी मैदान में है, तो क्या लग रहा है कि चाणक्य की नीति से यहाँ पर जनता को साधने की कोशिश की जाएगी?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि लगातार सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी प्रत्याशी हैं वो केवल मोदी योगी के नाम पे वोट मांग रहे हैं, यानी कि कुल मिलाकर के जो जनता है वो मोदी योगी को बहुत पसंद करती है।
हम्म। जी।
हालांकि सबसे बड़ा इसमें सवाल इस बार पैदा हुआ था जब टिकट का बंटवारा हुआ था, तो लोगों ने यह विद्रोह किया था कि जो लोकल प्रत्याशी है वो भी कम से कम जनता के बीच लोक, लोकप्रिय हो, जनता के बीच जाए और जनता की समस्याओं को सुने। लिहाजा इसको देखते हुए भाजपा ने टिकट जारी किया था और जिस तरीके से इस बार के टिकट बंटवारे हुए हैं उसको देख, अब ऐसे में लगातार लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि जो भी प्रत्याशी है उसको जिताया जाए, हर हालत में जिताया जाए। लेकिन जनता किस तरीके से उसको लेती है ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि जो लोकल प्रत्याशी होता है वो विकास तो करता ही है, लेकिन जो जनता के तमाम ऐसे जो मुद्दे होते हैं उसको भी लेकर के आगे चलता है। ऐसे में जनता उसका सपोर्ट करती है। लेकिन जिस तरीके से जो विरोध देखा गया था वो किस तरीके से अमित शाह, नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ इसको पूरा कर पाते हैं, ये 10 मार्च के बाद पता चलेगा। जी।
बिल्कुल संजय, जिस तरीके से आज बहराइच का गृह मंत्री का ये दौरा है, कई मायनों में खास भी माना जा रहा है और कहीं ना कहीं आखिरी फैसला जनता का ही है। तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।